नमस्कार दोस्तों एक नए वीडियो में फिर से आपका स्वागत है इस वीडियो में आप देखेंगे बनारस के केंट रेलवेश स्टेशन पर हो रहे हैं यार्ड री मॉडलिंग का किसा काम हुआ है उसे इस वीडियो में पूदा देखेंगे तारीक की बात करूं तो आज 5 अक्टूबर और दिन है गुरुवार का तो चलिए दिखाते हैं बेक एम्वेस से कितना काम हुआ है यार्ड री मॉडलिंग का यह आप देखेंगे बनारस का कैंट रेलवेश स्टेशन और वीडियो यहीं से मैं शुरू करता हूं शांदार यह रेलवेश स्टेशन है जिस का यार्ड री मॉडलिंग का काम चल रहा है और जिसके बनने पर बनारस के इस रेलवेश स्टेशन का कायक कल्प हो जाएगा चलिए अंदर चलते हैं आपको और पूरा डिटेल में दिखाते हैं कितना काम हुआ है यहां पर यह सभी सुरत बहुत जलत बदलने वाली है बनारस के केंट रेलवेश स्टेशन का यहां देख रहे हैं एक और दो नमबर प्लेटफॉर्म यहां से फिलहाल गाडियों का संचालन किया जा रहा है लेकिन सभी प्लेटफॉर्म यानि कि तीन से लेकर नौ प्लेटफॉर्म तक काम जोरो सुरों से चल ला है चलिए फुट और ब्रिज के ऊपर से भी मैं आपको दिखाऊंगा नीचे गद्रिश है कितना काम हो रहा है मिलाल नीचे आप देख पार है यहां पर जितनी पुरानी पट्रियां थी उन सभी को चेंज करके किस प्रकार वैस्ता किया रही है और यह प्लेटफॉर्म जितने भी है उनकी लंबाई करीब शाड़े छेसों मीटर लंबा किया जा रहा है जैसा कि आप देख रहें नीचे में तब कि तेजबती से काम चल रहा है तो चलिए और भी आपको नीचे लेके जानकारी देते हैं फिलहाल यह आप देखाए बनारस का केंट्रिल्वेस स्टेशन अब देख रहा है जैसे भी प्लेटफॉम में शेड है उन सभी को बनाया जा रहा है नया किया जारे बिल्कुल और वारिंग का भी काम हो रहा है एलेक्ट्रिक पोल्स में यह है प्लेटफॉम में चार और पांच यह तक यहां बनारस में जैसा के मालूम हो एक सितमबर से लेकर 15 अक्टूपर तक यहां बनारस में आपका यार्ड रिमॉडलिंग का काम चल रहा है जिसमें काफी प्रगती है जैसा कि यह देखेंगे आप यहां पर तीन और चार नमबर प्रेटफॉम है यहां पट्रियां बिल्कुल बदल दी गई है पुरानी पट्रियां और पट्रियों को सीधा किया गया है चलिए और आगे चलते हैं आपको लेकर जैसे कि यह देख रहे हैं यहां पर प्रेटफॉम की लंबाई बढ़ाई जा रही है साड़े 600 मीटर लंबा प्रेटफॉम जिससे कि आने वाले समय में 22 से लेकर 24 डिब्बो वाली बोगी वाली ट्रेने आसानी से प्लेटफॉम पर खड़ी हो सकेगी इसके पहले मैंने वीडियो अप्लेट कि तकी उस वीडियो को आपने काफी पसंद किया था उमीद करता हूं कि यह वीडियो के आपके पसंद आएगी और दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक और कमेंट शेयर जरू कीजिए और चैनल पर दोस्तों नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जोरू कीजिए जब देखाएं प्रेटफॉर्म पर नेजी की तरफ टाइस लगा जा रहा है और इस तरफ देखाएंगा तो यहां भी टाइस होखा हुआ है और यह भी सब पट्रियों के उपर प्रेटफॉर्म पर बिछाए जाएगा सभी दिलिशा आप देख रहा हैं तीन और चार नंबर प्रेटफॉर्म कर अज़ाल 15 अक्टूबर तक यह काम मुश्ची लग रहा है और आगे खीचेगा काम और यह आप देख रहा है छे प्रेटफॉर्म और उसके आगे है साथ यहां भी आप देख रहा है जैसा है कि पट्रियों को सीधा किया गया है और प्रेटफॉर्म कर यहां पर काम चल रहा है यह देख रहा है हम साथ और आठ नमर प्रेटफॉर्म यह दूदिए यह दो रहा है यह दो दो झाल यह दो यह दो अदो यह यह प्रयों बनारस के कैन्ट रिल्वे स्टेशन का बहुत ही जल्द काय कलप होगा और पूरा केन्ट रिल्वे स्टेशन आपको नए अन्दाज में दिखाई देगा फिल्हाल काम में काफी तेजी है लेकिन जिस प्रकार 15 अक्टूबर लास्ट डेट है इसका पुरे काम को कम्प्रीट होने का वो आपको यहां पर दिखाई देगा आगे भी यह काम बढ़ सकता है और फिल्हाल यह द्रिश आप देख रहे हैं छे और साथ प्लेटफॉर्म का काफी गाड़ियां यहां पर रद दिखी गई है या फिर आपका उनका रेट उनका रूट चेंज किया गया है जा सकता ने बताया सभी सवारी गाड़ियां आपका एक और दो प्लेटफॉर्म से चल रही हैं बाखी सब आपका फिल्हाल अभी काम के चलते संचाला नरिलवे का यहां से बंद है चलते हैं आपको आठ और नौ प्रेटफॉर्म पद्रिश से दिखाते हैं भाग क्या काम चल रहा है यहां देखा है मैं एस्केलेटर भी लगा जा रहा है प्लेटफॉर्म पर प्लेटफॉर्म प्लेटर नौ पर नौ देखा है यह है प्लेटफॉर्म नमबर नो दो प्रेटफॉर्म आइलेंड प्रेटफॉर्म ही बन रहे हैं और उसके कंप्रीट होने के बाद यहां प्रेटफॉर्म की संख्या 11 हो जाएगी अभी फिलहाल आपका 9 प्रेटफॉर्म है चली दूस्तों वीडियो को ही पर विराम देता हूं और मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में नए अप्डेट के साथ तब तक के लिए हैं मुश्कार जाहिंद हर हर महां देखॉर्म अजय को का एक बखस्तुम है प्रेट की बवाओयी मैं भुष्वत cरमों की ते